वेलकम बैक टो वर्ट चैनल बिट्टो वेट आइक्स तो दोस्तो आज किस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कुछ इस तरह की बैग्राउंड चेंज फोटो आइडिंग कैसे कर सकते हो वो भी पिक्सार्ट से तो गैस अगर आप जानना चाहते हो कि बैग्र कैसे रिमूब करते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा तो इस वीडियो के खतम होने के बाद आप उस वीडियो को देख लेना ओके तो गाइस यहाँ पर सबसे पहले हम पिक्सार्ट अप्लिकेशन को पिन करने के बाद यहाँ पर हम सिंप्ली डाइड फूट उपर क्लिक करने के बाद आपको एक पे अज़कर कहने है जो है इमूझी तो यह मैं प्ली स्क्रीन पर कर लेना है एडमीन फॉल बैक्रांड पर कर लेना है कुछ इस तरह अंद फ्र फिरस आपको आइड फोटो पर क्लिक करना है और फिर आपको यलो लाइट की PNG एड़ करनी है गाइस यह लाइट की PNG भी आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी तो आप उसे वहाँ जाकर डाउन लोड कर सकते हो तो इसको भी आपको फुल इस्क्रेंट से थोड़ा रखना ह सकेबाद आपको गायज इससे ब्लैंड के लिए आपको दूल बार है उसको थोड़ी आगे K तरफ स्क्रॉल करना है and ब्लैंड पर क्लिक करके स्क्रीन पर ब्लैंड कर देना है और इससे लिए पर टिक पर क्लिक करको ऊपर करके सेब कर लेंना फिर जापको एड़ a photo क्लिक करना है और एड़ा है पर क्लिक करने के बाद आपको अपने मौड़ल को इंप्वोड कर लेते हैं तो आपको एक वीनिया की PNG भी मिले की description में जिससा आप download कर सकते हैं तो उसे हम add करेंगे तो guys इसे add करने के बाद आपको इसे थोड़ा बड़ा करना है और आपको इसकी opposite को थोड़ा कम कर देना है अभी हम इसकी opposite को 72 के करीब रख रहे हैं तो आप भी 72 से 60 तक रखना इसके बाद आप से tick कर लेंगे ओगे फिर guys आपको फिर से add photo पर click करना है और फिर से वही vnit की PNG एड़ करनी है तो अभी हम फिर से यह PNG एड़ कर लेते हैं इसके आपको इसे full screen पर रखना है और इसकी opposite को आपको फिर से 60 के करीब कर देना है और फिर आपको tick करके इसे save कर लेना है फिर इतना करने के बाद guys आपको simply download के बटन पर click करना है और इसके बाद guys आपको अपने phone से lightroom mobile open करना है guys lightroom mobile और pixel application का link आपको description में मिल जाएगा तो आप उसे वहां जाकर download कर सकते हो और guys अगर आप ऐसे editing में interest रखते हो तो आप हमारे channel subscribe कर सकते हो okay so guys इसके बाद आपको simply all photos पर click करना है और फिर आपको plus का icon पर click करके इस photo को add कर लेना है तो guys फिर इस photo को add करने के बाद आपको यह photo को select करना है okay then guys select करने के बाद आपको profile पर click करना है फिर profile पर click करने के बाद guys आपको simply basic पर click करना है और फिर आपको artistic पर click करना है artistic पर click करने के बाद guys आपको artistic 04 पर click करना है 160 के करीब Okay Then guys फिर आपको टिक पर क्लिक करना है And फिर guys आपको एफेक्ट बढ़ जाना है And इफेक्ट बढ़ जाने के बाद आपको इसके टिक्ष्टर को बढ़ा देना है And clarity को बढ़ा देना है And guys आपको जो V-Nit है उसे थोड़ा कम कर देना है एंड गैस इसका जो midpoint है आपको उसे 24 के करीब कर देना है एंड जो उसके feeder है आपको इससे 20 के करीब कर देना है एंड गैस इतना करने के बाद फिर आपको detail पर जाना है फोटो को थोड़ा sharp करने के लिए सार्पनिंग को बढ़ा देना है तो guys photo को जितना भी सार्प करना चाहो अपने according कर लेना तो guys अब हमारी background change photo editing complete हो चुकी है तो अब इसे gallery में save करने के लिए आपको simply share के button पर click करना है and save to device पर click करना है उसके बाद guys जो photo होगी export होना start हो जाएगी और export होकर आपकी gallery में save हो जाएगी तो guys अभी यह आप आप देख सकते हो export completed दिखा रहा है तो अब यह photo हमारी gallery में save हो गया है तो guys अब आपकी photos आपके gallery में save हो चुकी है और आप अभी social media पर use कर सकते हो तो guys अगर आप कोई tutorial पसर लाया हो तो please इस video को like कर देना और चैनल को subscribe करके bell icon press कर देना और guys अगर आप इस तरह की और interesting photo writing सीखना चाहते हो तो आप हमारी चैनल के playlist check कर सकते हो और हमें आप Instagram पर भी follow कर सकते हो guys ओके तो guys मिलते हैं next video में तुद तक लिए take care bye